डियर स्टूडेंट्स, आज का जो टॉपिक हमारा है that is the recycling of paper for class eight biology में आपका टॉपिक है। पहले हम आज हम पढ़ेंगे इसमें रिसाइकलिंग ऑफ paper. पहले हम बताएंगे आपको डियर स्टूडेंट, जो आपके पास बुक है, कॉपी है, आप आपने कभी सोचा है ये कहाँ से आ जाते हैं? ये बुक, ये paper कहाँ से? ये प्लांट से आते हैं। प्लांट्स ना हमें सिर्फ ऑक्सीजन देते हैं, फूड देते हैं या शेल्टर देते हैं वाइल्ड एनिमल्स को। इससे हम paper भी हासिल करते हैं, जिससे आपकी बुक बनती है, कॉपी बन जाती हैं जिस पर आप लिखते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपको मालूम है अगर हमें एक टन paper बनाना है, एक टन paper बनाना है, एक टन, तो इसके लिए हमें कितने प्लांट्स को काटना पड़ता है? सेवनटीन। आपकी बुक पर लिखा हुआ है सेवनटीन से it takes seventeen full grown trees to make one ton of paper. ये आपकी बुक पर लिखा गया है। It takes, फिर से कहूँगा, it takes seventeen full grown trees to make one ton of paper. एक टन पर बनाने में, paper बने हमें समझो सत्रह पेड़ काटने पड़े, वो भी बड़े पेड़। इसका मतलब है जो जब हमें paper की ज़रूरत होती है तो हमें किस चीज़ को काटना होता है? पेड़ को। यहाँ पर भी हुई डिफॉरेस्ट्रेशन, हमें पेड़ से ही सब कुछ हासिल होता है, सब कुछ हासिल होता है। अब क्या हमें करना चाहिए? अगर हम एक स्टूडेंट एक paper शीट को बचाए हर दिन कोशिश करे, या अगर हमें क्या करना चाहिए, जो paper हमारे पास होता है हमें इसको क्या चाहना चाहिए, रीयूज़ करना चाहिए। एट लीस्ट हमें क्या है, वन शीट को हमें बचाना चाहिए और हमें रीयूज़ करना चाहिए इसको, बहुत दिनों तक हमें इसको रीयूज़ करना चाहिए। जब हम इसको रीयूज़ करेंगे इससे क्या होगा, दो फायदे आ जाएंगे। एक तो paper बच जाएगा हमारा, दोबारा पे आपको दूसरा paper लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो मार्केट से आपको मिलेगा, पैसों पैसे देकर आपको मिलेगा इससे। और दूसरा क्या हो जाएगा, आपको क्या, ए, आपने एक पेड़ भी बचाया, एक ट्री को आपने भी बचाया। जब आपने एक ट्री को बचाया और इससे एक और चीज़ आपने आ, आपने मदद की, जब हम ये paper बनाते इसके साथ कुछ केमिकल्स ऐड होते हैं, केमिकल, हार्मफुल केमिकल्स, वो भी आप आपने क्या किया, इनको भी आपने बचाया, रिड्यूस किया, इस हार्मफुल केमिकल्स को आपने रिड्यूस किया which are used in making paper, इसको भी आपने कम किया। इसका मतलब है जब आपने स्टूडेंट लेवल पर आपने एक paper को बचाया, समझो आपने एक एनवायरनमेंट को भी आपने बचाया, क्योंकि आप जो ये paper हम हासिल करते हैं ये कहाँ से हम हासिल करते हैं, ये हम प्लांट से हासिल करते हैं। हमें रिसाइकल करना चाहिए, फाइव टू सेवन टाइम्स एक paper को हमें रिसाइकल करना चाहिए। जब हमने paper को बचाया, प्लांट को बचाया और वो केमिकल्स को भी हमने कम किया जिनकी वजह से ये paper बन जाता है।
इस यहाँ पर भी आपने देखा प्लांट से ही paper हासिल होता है। जिसमें एक दूसरा टॉपिक है that is the reforestation, जो इसे कहते हैं रिफॉरेस्ट्रेशन। रिफॉरेस्ट्रेशन का मतलब है restocking of destroyed forest by planting new tree. जहाँ पर किसी जगह पर फॉरेस्ट होता है या इंसान की वजह से वहाँ पर वो प्लांट्स होते हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, या लैंड स्लाइड्स के या फॉरेस्ट की वजह से वो बैरन लैंड बन जाते, अगर हम वहाँ पर रिस्टोर करेंगे प्लांट्स को, फिर से लगाएंगे प्लांट्स को, प्लांट्स को हम फिर से रिप्लांटिंग करेंगे वहाँ पर, उसे कहते हैं रिफॉरेस्ट्रेशन। ये दो तरीके से हो सकते हैं, एक तो ये बाय नेचुरल मेथड से, वहाँ पर क्या हो जाए, if the forest area is left undisturbed, हम ऐसे छोड़ेंगे तो वहाँ पर जो छोटे प्लांट्स ग्रास आ जाती है वो खुद ही आ जाती है, या हम खुद कुछ प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे गवर्नमेंट की तरफ से या खुद हम करेंगे तो उससे भी रिफॉरेस्ट्रेशन होती है। रिफॉरेस्ट्रेशन ये ज़रूरी एक प्रोसेस है, ये ज़रूरी है, इससे सॉइल एरोजन भी रुक सकता है इस रिफॉरेस्ट्रेशन की वजह से। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ या हम ने भी कुछ प्रोग्राम स्टार्ट किए हैं, या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ज़्यादातर इसकी मदद से कुछ पहला जो प्रोग्राम है that is the social forest program, ये 1976 में स्टार्ट किया गया था। इसमें जो प्लांट्स जो जो प्लांट्स हम ग्रो करते हैं फॉर किसके लिए, फ्यूल के लिए, फूड के लिए, फ्रूट प्लांट्स फ्रूट प्लांट्स ये हैं सोशल फॉरेस्ट्री के लिए। इसमें ज़्यादातर रूरल कम्युनिटी को फ़ायदा मिलता था। दूसरा जो प्रोग्राम था that is agro forestry program, वो एंशिएंट प्रैक्टिस थी इसमें, जो इसमें हम फार्मिंग करते थे, फॉरेस्ट करते थे या एनिमल हस्बेंड्री करते थे, उन प्लांट्स को भी ग्रो करते थे, इसको कहते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री। इसमें प्लांट्स भी ग्रो, उसके साथ साथ एनिमल्स को भी हम ग्रो करा करते थे। और अर्बन फॉरेस्ट्री, ये urban forest it's aimed growing ornamental plants and fruit plants in the town cities में, शहरों में आपने देखा रोड्स पर भी स्टार्ट हुआ है, यहाँ प्राइवेट कंपनीज भी इसमें इस वक्त किसी वक्त मदद करते हैं, इसको कहते हैं अर्बन फॉरेस्ट्री। जो ये प्रोग्राम है, जो ये प्रोग्राम है रिफॉरेस्ट्रेशन का प्रोग्राम है, इसमें बहुत सारे मुल्क इसमें मदद भी करते। फॉर एग्ज़ाम्पल कनाडा एक मुल्क है, इसमें मदद करते, दूसरे मुल्कों को इमदाद देते हैं फॉर रिफॉरेस्ट्रेशन प्रोग्राम। इससे कि जब हम ये रिफॉरेस्ट्रेशन प्रोग्राम करें, जो हमारे जंगल है जिनको हम सब्ज़ सोना भी कहते हैं या लंग्स ऑफ अर्थ भी कहते हैं, ये वापस आ जाएंगे। जब ये रिफॉरेस्ट्रेशन प्रोग्राम स्टार्ट होगा होता है तो इसमें जो इकोलॉजिकल बैलेंस होती है वो ठीक रहती है हमारे अर्थ पर। इकोलॉजिकल बैलेंस डिस्टर्ब नहीं हम कहेंगे, इकोसिस्टम जो होता है ये डिस्टर्ब नहीं होता है। हमें क्या करना चाहिए, हमें जितने हम पेड़ काटते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमने दो पेड़ काटे, हमें डबल लगानी चाहिए, डबल लगानी, चार पेड़ लगानी चाहिए। एक के अगर हम एक काटेंगे हमें दो लगानी चाहिए। ये स्टार्ट अब गौर हम स्कूलों में भी ये प्लांटेशन ड्राइव किसी वक्त हम स्टार्ट करते हैं, जिससे बहुत ही फ़ायदा होता है, एनवायरनमेंट को बहुत ही फ़ायदा पहुंचता है।
डियर स्टूडेंट्स, इसी के साथ ही ये लास्ट टॉपिक था आपका रिफॉरेस्ट्रेशन। कल से कल हम करेंगे एक्सरसाइज। इसके जो क्वेश्चन है पेज नंबर थर्टी टू पे हम मैं इसको आपके ग्रुप में ये डालूँगा ये क्वेश्चन। इसमें पहले फिल ब्लैंक्स है, ये क्वेश्चन और कुछ क्वेश्चन है वो हम इसमें डालेंगे। ये यू थ्री में आता है ये आपका ये topic conservation of plants and animals.